दोस्तों नमस्कार, श्याम सिंह जी के पास में ये दूसरी वीडियो अब हम बना रहे हैं। अभी पिछली वीडियो में आपने चर्चा की थी कि हमने बहुत अच्छा एक प्रयोग किया कि जो नर और मादा पौधों को दोनों को मिला के और द्विलिंगी पौधा तैयार करने की कोशिश करी। अगर ये सफल हो गया तो ये बहुत एक अच्छा क्रांतिकारी परिणाम इसके आएंगे, क्योंकि जिस तरह आ, किसान भाइयों को ये करना पड़ता है कि भाई आ, दोनों तरह के पौधे लगाने पड़ते हैं, ज़्यादा नर्सरी तैयार करनी पड़ती है, क्या पता कौन सा नर निकल आए। तो किस किस तरह से ये प्रयोग किया, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए।
ये जैसे हमने यहाँ पर दो पौधे लगाए थे, ये देखो आप, ये हमने दो पौधे लगाए थे, ये अलग अलग हैं बिल्कुल, ये आप देख रहे होंगे बिल्कुल अलग अलग दो पौधे थे।
अच्छा जी। हाँ जी। ठीक है जी। हाँ जी। जी।
और इन दो पौधों में से हमारा एक नर निकला है और एक मादा निकला है।
हाँ जी। ठीक है जी।
ये नर का पौधा था, ये मादा का था।
जी।
हमने दोनों को ज्वाइंट कर दिया, ग्राफ्टिंग कर दी और उस नर को ऊपर से काट दिया।
आपस में ग्राफ्टिंग कर दी जी, काट दिया। हाँ जी।
अभी मादा का बचा हुआ है। तो मेरा मानना थोड़ा सा अपना विचार है, बस सोच है अपनी कि ये इसमें नर मादा के गुण होंगे, इस पौधे में नर के गुण होंगे।
हाँ जी। जी। नर के गुण होंगे,
तो इन दोनों, ये दोनों जब इसको खुराक देंगे तो कहीं ना कहीं इसका असर भी इसके अंदर थोड़ा बहुत जाएगा।
आएगा जी।
तो इसका जो पपीता होगा उसकी क्वालिटी एक तरह से द्विलिंगी पौधे वाली आएगी, जैसे हमारे यहाँ उसमें हो जाते हैं जो ये ताइवान रेड लेडी वगैरह जो आते हैं पौधे उस तरह के।
हाँ जी। जी। हाँ जी, हाँ जी। जी।
तो इसमें संभावना ये है कि इसके बीज से जब पौधे होंगे वो ज़्यादातर मादा निकलेंगे।
जी। बहुत बढ़िया। ये भी आपने जोड़े हैं ये? अच्छा, ये तो वैसे जुड़ गए।
जी ये भी जुड़े हुए हैं, दोनों जोड़ रखे हैं, लेकिन दोनों मादा हैं ये।
हाँ जी। जी जी जी। ये दोनों मादा निकले।
तो हमने दोनों को इनको छोड़ दिया, रख दिया दोनों को।
जी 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 जी, बहुत बढ़िया।
इसी तरीके से हमारे बहुत सारे पौधे हैं, दो दो छुटे हुए हैं, जहाँ उन पे दोनों पे बराबर फल आया हुआ है तो दोनों को छोड़ दिया हमने।
हाँ जी। जी। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। तो ये इस तरह का प्रयोग करने का मन में कैसे आया जी?
ये बस यही था कि ताइवान रेड लेडी के बारे में जब पता चला तो उसके बीज की हमने बात करी कि कहीं से बीज खरीदें, लेकिन बीज का पता चला कि उसका तो बीज साढ़े तीन लाख रुपए पर केजी के आसपास है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल है जी।
तो हमने सोचा भाई इतना महंगा बीज कहाँ से कैसे लेंगे।
हाँ।
फिर हमने जब अपने यहाँ से बीज तैयार करके और करा तो हमने हमारे दिमाग में वो विचार आया कि वो द्विलिंगी जो होता है उसके अंदर दोनों पौधों के गुण आते हैं, मादा का भी और नर का भी।
हम्म। हम्म। हाँ जी। जी।
तो हम क्यों ना ऐसा प्रयोग खुद अपने खेत पे करके देखें कि जिससे दोनों के गुण हमारे पपीते के अंदर आ जाए, उसके बीज के अंदर आ जाए, उससे जो आगे हमारा पौधा नया तैयार होगा उसके अंदर आ जाए।
हाँ जी। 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 बहुत सुंदर जी। अच्छा, मैं देख रहा हूँ यहाँ पे आपने कुछ पौधे भी मंगाए हुए हैं, तो क्या आप बाग को और बढ़ा रहे हैं? किस तरह से क्या विचार चल रहा है जी? काफ़ी पौधे जैसे रखे हुए हैं नर्सरी वाले।
जी नितिन भाई, ये हमारे से हमारी आपकी ये जो वीडियो हैं इनको देख देख करके लोग, बहुत सारे लोगों की डिमांड आने लगी कि जी हमें पौधे भी आप अवेलेबल करवाओ कहीं से।
जी। अच्छा जी। जी।
अब कहीं से गारंटी के पौधे ऐसे किसी से भी नहीं दिलवा सकते।
ठीक बात है जी।
इसमें क्या करा हमने, कुछ तो हमने स्पेशल पौधे जैसे जैसे लीची हमारी है, शाही वैरायटी है, एक बीदाना है, अर्ली बीदाना, और ये मुजफ्फरपुर बिहार की लीची है और वहाँ इसका रिसर्च सेंटर है जी, national NRI, national research institute.
हाँ जी। जी जी। हाँ जी। हाँ, शोध संस्थान है। जी। ji जी।
तो ये वहाँ से आई है, वहाँ से हमने मंगवाई है स्पेशल।
अच्छा जी।
तो अपने लिए तो मंगवाई थी, हमें आगे बाग लगाना है, और इसी के साथ साथ हमने और लोगों के और किसानों के लिए भी ये मंगवा दी।
ठीक है जी। हाँ जी।
उधर रखी है काफ़ी, उधर रखी है, वो वहाँ रखे हैं काफ़ी पौधे।
ठीक है। हाँ जी। हाँ जी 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 जी।
ये इधर आम के रखे हुए हैं।
हाँ जी।
आम हमने लखनऊ से मंगाया है ये स्पेशल जी, लखनऊ में रहमान खेड़ा एक जगह है, वहाँ से मंगाया है।
अच्छा जी, ठीक है। अच्छा जी जी।
अमरूद भी हमारा ये लखनऊ से ही आया है जी।
जी, एल फोर्टी नाइन वेराइटी।
एल फोर्टी नाइन भी है, ये श्वेता वैरायटी है, वो बर्फ़ खान है।
अच्छा। अच्छा जी। ठीक है जी, तीनों वैरायटी आपके पास ये उपलब्ध है बिक्री के लिए।
हाँ हाँ, तीन वैरायटी हमने, ये तीनों ही हमारे यहाँ ज़्यादा कामयाब हैं वैरायटी।
जी जी, बहुत बढ़िया जी।
तो जो हमारे यहाँ ज़्यादा चलने वाली चीज़ें हैं वही हमने मंगाई हैं, और कुछ पौधे अब हम अपने यहाँ भी तैयार करा रहे हैं आगे आगे के लिए, आम भी, लीची भी और अमरूद भी।
अच्छा जी। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। बहुत सुंदर जी। और आपके पास देसी केले के भी शक्कर अवेलेबल हैं?
एक हमने अनार अनार मंगाया है, देसी देसी केला का भी बताता हूँ आपको।
हाँ जी।
हमने अनार नासिक से मंगाया है जी, भगवा भगवा और सुपर भगवा, दो वैरायटी हमने मंगा रखी है अपने लिए भी और किसानों को देने के लिए भी।
वो भगवा सिंदूरी और जी। जी जी जी, बहुत बढ़िया। जी।
बहुत सारे लोग हमसे डिमांड कर रहे हैं तो और जा भी रहे, सप्लाई जा रही, बहुत सारे लोग ले रहे हैं।
बहुत बहुत बढ़िया। जी।
इसी तरीके से हम केले की, देसी केले को मांगते हैं, देसी केला और पपीते की भी डिमांड आने लगी, देसी पपीते की।
अच्छा जी। हाँ जी।
तो बस हम वही कह रहे हैं कि हमें पपीता बेचने के बजाय हम बीज पे ज़्यादा काम करेंगे और इसका हम अच्छे से अच्छा बीज बनाने की प्रयास कर रहे हैं देसी।
जी। जी।
इसी तरीके से केले के हम शक्कर निकाल के देते हैं, शक्कर लोग ले जा रहे हैं, आपने देखे होंगे वहाँ रखे हैं जी।
जी। जी। हाँ, उधर वो रखे हुए हैं, तैयार रखे हैं जाने के।
किसी की डिमांड है सात सौ आठ सौ पौधे जाएंगे उनके लिए।
बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
बाकी इस बार हमने थोड़ा केले में जी नाइन में भी थोड़ा सा प्रयोग करके देखा, जी नाइन भी थोड़ा सा लगा के देखा
हाँ, जी नाइन को लोग कहते हैं कि इसकी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन डिमांड रहती है, तो प्राकृतिक खेती में भी इसको भी करके देखें।
जी। हालांकि जी हालांकि देसी से उसका रेट कम रहता है और मैं उसको मतलब बस कर रहा हूँ, हाँ, बाकी देसी पे मेरा ज़्यादा जोर है जी।
हाँ जी। प्रेफर नहीं करते। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। अच्छा जी।
आपको आइए, आप आगे दिखाता हूँ आपको और भी प्रयोग इसमें।
हाँ जी।
ये आपको मैं एक बहुत अच्छा प्रयोग दिखाऊँ आपको।
हाँ जी, बताएं।
पहले नर का पौधा था इसका, पपीते का
अच्छा जी। हाँ, यहाँ पे केवल एक ही एक पौधा रह गया जो कि खाली नर का ही था।
जी, ये नर का पौधा था।
अच्छा जी।
इसके ऊपर हमने ये कटिंग यहाँ पर इसमें कट दे करके, ये आप देख रहे होंगे, ये ये यहाँ नज़दीक से आप दिखाओ, ये हमने कट दे के इसमें, और ये मादा के पौधे को लाए थे हम, जहाँ जहाँ पे दो मादा खड़ी हुई थी, दो तीन मादा, उनमें से एक को काट के लाए वहाँ से ऊपर से, और उसको इसमें ग्राफ्ट कर दिया।
हाँ जी। जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। ग्राफ्ट कर दिया उसको। हाँ जी, हाँ जी। जी। बहुत बढ़िया जी।
ग्राफ्ट करने से आप देख रहे होंगे इसके ऊपर फ्लावरिंग, ये मादा की फ्लावरिंग आ गई जी।
फ्लावरिंग आनी शुरू होगी जी, बिल्कुल।
ये मादा की फ्लावरिंग है, मादा में एक ही फूल निकल खिलता है जी, जबकि नर में बहुत सारे खिलते हैं।
हाँ जी। हाँ, गुच्छा नहीं बनता जी। जी, बहुत। जी जी जी, बहुत बढ़िया।
इसी तरीके से हमने बहुत सारे प्रयोग कर रखे।
हाँ जी।
जैसे ये नर का पौधा था, आप ये इधर आओ, ये नर का पौधा था, है नर का था क्या?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ, इस पर भी फल आ रहा है जी।
इस पे इस पे फल बनना शुरू हो गया।
हाँ जी, ये देखो कुदरत का कमाल है जी।
हाँ जी, इसको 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 हमने थोड़ा सा झटका दिया, ऊपर से कटिंग कर दिया हमने।
कट कर दिया इसको जी।
हाँ जी, और इस पे हमने मादा की भी, मादा में से ही ला के एक हमने ग्राफ्टिंग भी कर रखी है।
हाँ, एक मादा भी ग्राफ्ट भी कर रखी है जी।
जी, ये ये ग्राफ्टिंग कर रखी है, इधर चिपकाई हुई है यहाँ पर, दिखा सकते हैं आप उधर से, ठीक से।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी,
ये ये मादा की ग्राफ्टिंग हमने यहाँ की हुई है।
कर रखी है, बहुत बढ़िया जी,
देखते हैं जब इस पर फल आ गया तो हमने इसे ऊपर से नहीं काटा, नहीं तो इसको अब तक हम काट चुके होते हैं।
बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
और इसी तरह से आप हमारे और भी बहुत सारे नरों में हमने कुछ प्रयोग अलग तरीके के किए हैं जिनमें हमारे फल बनने शुरू हो गए।
हाँ, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जिस तरह से आप प्राकृतिक खेती के अंतर्गत बागबानी की ये कर रहे हैं, प्रयोग करते रहते हैं और साथ ही साथ किसानों को भी प्रमोट करते हैं, कोई एक नया किसान जो पंच स्तरीय बागबानी में जाना चाहता है तो उस किसान को आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि वो किन किन बातों का ध्यान रखे ताकि उसको किसी तरह की कम से कम समस्याओं से जूझना पड़े, किन किन चीज़ों का वो ध्यान रखे?
जी। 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 भाई जी, समस्याएं किसान ने स्वयं पाल रखी हैं।
हाँ जी।
जितना जहर जहर डाल रहे, जितना भी आप खेत में रासायनिक खाद डाल रहे, पेस्टिसाइड्स डाल रहे, इनकी वजह से समस्याएं खड़ी होती जा रही।
हम्म। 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 जी।
इन चीज़ों को छोड़ दो, समस्याएं अपने आप दूर हो जाएंगी।
हम्म। हम्म।
प्राकृतिक खेती करो और गौ आधारित करो, गाय के गौमूत्र से और गोबर से खेती करोगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट निकलेगा।
जी। हम्म।
आप स्वयं देख सकते हैं। हमेशा कभी भी आओ, आप देखो मेरे फार्म पे, आपको लगेगा देख के कि वास्तव में इसका रिजल्ट है।
हाँ जी।
हमारे यहाँ घर में अब एक दाना भी किसी केमिकल का, किसी डाई का, किसी यूरिया का, किसी पेस्टिसाइड का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं होता, लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती किसी भी चीज़ की।
जी। जी। प्रयोग नहीं होता। जी। हाँ जी। जी।
और मेरी सारी खेती जैसे धान, गेहूं वगैरह भी सब इसी की बेस पर हो रही है।
हाँ जी। हाँ, धान भी आपका हम देखेंगे।
पशुओं का चारा भी सब बिल्कुल किसी चीज़ में किसी चीज़ कोई प्रयोग नहीं, केवल गो गो आधारित।
बहुत बढ़िया। तो धान की कौन सी कौन सी किस्में अपन ने लगाई हुई हैं जी?
धान की मेरे पास इस समय चार वैरायटी हैं।
अच्छा जी।
एक तो देसी बासमती है, एक देहरादूनी बासमती है खुशबू वाली, और देसी भी खुशबू वाली है।
जी। हाँ जी जी। ठीक है जी।
एक मेरे पास ग्यारह इक्कीस है जो हमेशा से चली आ रही है, वो भी मेरे पास लेकिन देसी तरीके से ही उगाया हुआ उसका बीज था।
हाँ जी। जी जी। हाँ, वो चार पाँच सालों से प्राकृतिक तरीके से उग रहा।
हाँ, प्राकृतिक तरीके, तो एक तरह से वो भी देसी ही होगी, वो हाइब्रिड बीज नहीं है।
जी। जी।
इसी तरह से इसी क्रम में मेरे पास ब्लैक राइस है, लगभग एक डेढ़ एकड़ मैंने ब्लैक राइस लगाया हुआ है।
जी। हाँ, तो ब्लैक राइस के बारे में आपसे पूरी जानकारी लेंगे, क्या फ़ायदा है इसका और क्या है।
जी।
चलिए इस वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और साथियों, आप जुड़े रहो, वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो इसे लाइक करो, शेयर करो और साथ ही साथ अन्य किसानों तक इस बात को पहुंचाओ कि हाँ, प्राकृतिक खेती करके भी बहुत अच्छी फसल हम ले सकते हैं, बहुत स्वस्थ फसल हम इसमें कर सकते हैं, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट जिन्हें देखने हैं वो आएँ यहाँ पे, आके देखें। इससे पिछली वीडियो में पूरी हमने जानकारी दी है कहाँ पर ये पूरा बगीचा स्थित है। और लास्ट में मैं अंकल जी से कहूँगा कि जो कोई किसान भाई किसी तरह की जानकारी आपसे लेना चाहते हैं या कुछ पौधे लेना चाहते हैं तो आपसे किस तरह से संपर्क करें, आपका फ़ोन नंबर आप हमें ज़रूर बताएं।
एड्रेस मैंने आपको बता दिया था।
जी।
मेरा फ़ोन नंबर है नब्बे बारह तीन सौ पाँच सौ।
जी। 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 नब्बे बारह तीन सौ पाँच सौ।
जी।
बहुत बढ़िया जी। तो बहुत बहुत धन्यवाद जी आपका।
Nine zero nine zero one two three double zero five double zero.
जी। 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 double जी। बहुत बढ़िया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, धन्यवाद साथियों आपका भी धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, जुड़े रहिए। नमस्कार।
जी नमस्कार।